मित्रो नमस्कार एक विशा है धार्म का धार्मिक अस्तल धार्मिक गुरू और धार्मिक ग्रंथ ये सारा जो विशा है धार्म का ये मानव जीवन की खुसाली के लिए बनाया गया है लेकिन विशा ये है कि जागर हम इस विशा को ठीक से नहीं समझते तो फिर बहुत परेशानी होती है आज का जो विशा है मेरा ये कि आखिर परमात्मा कौन है जिसे हम सदासिव कहते हैं जिसे हम इस्वर कहते हैं उसकी बेवस्ता क्या है जब हम भगवान की प्या परमात्मा की पूजा करते हैं तो किस क्या निमित क्या होना चीए भगवान को खुश करना है या स्वयम जो है संपन सुखी बेवसाली बनना है तो जो परमात्मा है सब लोग जानते हैं कि परमात्मा नेरा कार है वो जयन्मेवं म्रत्तू के बंदनों से मुक्त है अद्रस है आज तक किसी ने देखा नहीं है लेकिन उसका अस्थित है वह उर्जा है वह प्रानवान है उसके बिना कुछ है नई इस संसार में लेकिन उस परमात्मा की जो ब्यवस्ता है उसको हम आसानी से देख सकते हैं समझ सकते हैं हम लोग तीन देवताओं के नाम लेते हैं ब्रह्मा विश्णु और महेश अगर इस देश में किसी से पूछा जाए यह तो नाम सब लोग लेते हैं ब्रह्मा बात होती है तो लोगों से पूछो कि आप किसके उपासक हो अगर सो लोग पूजा करने वाले हो तो उनसे पूछे आप किसकी पूजा करते हो तो इन तीन नामों में से केवल एक नाम मिलेगा कि मैं स्यू का उपासक हूं मैं स्यू मंदिर जाता हूं मैं स्यू की पूजा कर देवताओं में ब्रह्मा विष्टू महस, आकास और सूर। आकास सूर का नाम इसलिए नहीं लिया गया है, पूजा पद्धतियों में, यूँ तो कुछ लोग सूर को अर्ग चड़ा देते हैं ना आते समय, अन्नता, आकास की बात तो कोई करते ही नहीं है, लेकिन हाँ, ब्र कि इनमें से स्यू की पूजा, जदत तो लोग स्यू की ही पूजा करते हैं, जबकि ये परमात्मा जो मेरा है, कहते हैं, छितिजल, पावक, गगन, समीरा, पंच, तत्त, मिल बना सरीरा, हमारा जो सरीर है, वो पंच, तत्तों से मिल के बना है, उनको हम देउता कहते हैं, तो विज्ञान के जानकार लोग कहते हैं कि किसी भी विषय के क्रमबद ग्यान को विज्ञान कहते हैं तो ये दर्सन और आध्यात्म के विषय भी जो है वो क्रमबद ग्यान के ही हैं अगर मैं इसके क्रम को तोड़ देता हूं या एकात मोती की माला को छोड़ देता हूं तो फि और सारे लोग धार्मिक के बाद भगवान की पुजा करने बाद भी दुखी क्यों था है तो यह जो परमात्मा का विषय है यह हमको सुख, सांति, सम्रद्धी और वैवओत देने वाला है मनुस के जीवन में सुख, सांत्री और सम्रद्धी है नहीं अभी वर्तमान में जबकि सारे लोग धर्मिक है अब वो अलग की बात है अपने मज़ब के अनुसार रीत रिवाजों के अनुसार धर्म को मानते हैं तो आज मैं सनातन संस्कृति की ओर लेके चलता हूँ जो हमारे बेद पुराण उपनिसद हैं बहुत सारे ग्रंथ उनकी रचना के पीछे का मकसद सिर्फ एक है कि ये मनुस जो 84 लाग योनियों में जो परमात्मा की सबसे सुन्दर और अंतिम रचना है वो स्वयम कैसे सुखी, सांती और सम्रद्धी रहे उसके जीवन में और ये प्रकृति का बैभव, निरंतर कैसे कायम रहे उद्देश के वल इतना है कि परमात्मा रोज रोज जनम नहीं लेता है परमात्मा के अवतार जिनकों हम कहते हैं अवतार राम है, क्रस्म है ऐसे अवतार रोज रोज नहीं आते हैं और 84 लाक योनियों में जो मनोस योनि की रचना है वो परमात्मा की ही सब अवतार है तो मैं ये क्यों बोल जाता हूँ कि मैं भी परमात्मा की अतार हूँ तो हमें समझना क्या है समाज को एक जुट रखने के लिए इस प्रकृत के बैवा को निरंतर सजाई रखने के लिए मुझे इन तीन देवताओं को समझना है तो देखिए ब्रह्मा विश्णू और महेश सूर निरंतर है इतना उचाई पर है कि मनुस्चाकर के भी ना इसका कुछ बना बिगाल नहीं सकता है मलब सूर के अस्तित्ट को ना मैं बिगाल सकता हूँ ना मैं बना सकता हूँ इसलिए सूर को थोड़ा अलग रखा गया है और फिर जो आकास है धर्ती से लेके सूरज और चांद के उस पार तक आकास निरंतर है इसका भी मैं कुछ बना बिगाल नहीं सकता हूँ तो केवाल इतना समझना है कि पांच देवताओं में तीन देवताओं की महिमा क्यों गाई यह जो तीन देवता हैं ब्रह्मा ब्रह्मा का मतलब मित्रुम वायू मंडल से इस भू मंडल के उपर का जो हिस्सा है वायू मंडल जिसको कहते हैं जहां तक हमारा वायू छेत्र है आ जलवायू का छेत्र जो है वो ब्रह्मा जी का एक प्रतीक है जब बिश्टू की बात करते हैं तो बिश्टू का मतलब होता है सागर छीर सागर में रहते हैं और जब सिव की बात करते हैं तो सिव का मतलब है प्रतवी या भूमी अब इनके जरत तीन देवताओं का आपस में आप देख लो तीन देवता या पांच देवताओं का आपस में तारतम्ब देख लो तो आपको संज में आ जाएगा कहते हैं कहानिया है पुराणों में कि ब्रह्मा जी कि शी characteristic का बिश्णु भगवान के चरण पखारते हैं और कि अब बिश्णु भगवान का चरण पखार करके उस पानी को अपने कमंडल में भर लेते हैं और जब शिव को प्यास लगती है धर्ती को तो संपूर्ण धर्ती पर वबारिश करते हैं अब अगर ब्रह्मा जी को मैं ऐसे देखता हूं कि ब्रह्मा जी कोई व्यक्ति है उसके हाथ में कमंडल है और बिश्णू को अगर ऐसे देखता हूं कि छीर सागर में नाक की पिंडी पर लेटे हुए हैं उनके चोटे-चोटे चरण है और वो एक लोटे से दो लोटे से उनके चरण को ब्रह्मा जी ने पकारा और वो पानी उनका पितल के कमंडल ने भर लिया तो उस कमंडल से तो इ यह तार्तम हमको जोड़ना है कि ब्रह्मा जी ने बिश्णू के चरण पकारे यानि समुद्र के चरण पकारे समुद्र का पानी इवैपरेट हुआ और बादलों में जाकर के रुख गया यह जो बादल है यह ब्रह्मा जी का कमंडल है और जब जरूरत होती है जब सिव को प्यास लगती है तो ब्रह्मा जी यानि बादल बरस्ते हैं और सिव की प्यास बुझ जाती है अब हम केवल सिव के उपासक है और सिव के उस स्वरूप के उपासक है जो सिव का वास्ट्रिक स्वरूप है नहीं सिव के काल्पनिक स्वरूपों का मैं उपासक हूं तो जो सि के रूप में मैं उसकी पूजा करता रहता हूं जब कि यह जो भूम अंडल या ब्रह्मांड की जो बेवस्ता है जहां पर बादल है जहां पर जो समुद्र का हिस्सा है जो भूम अंडल है यह जो भूमी है उसको मैं बिल्कूल कंसीडर नहीं करता हूं आज इतनी आवादी मे जो लोगों के बीच में मारा मारी है हाहा कार है लड़ाई जगड़ा है उसके वज़े सिर्फ एक है कि हम इस पूरे तार्तम को एक सुत में पिरो करके नहीं जोड़ते हैं तो देखे कि ब्रम्भा विश्लू और स्यू हमें तीनों देवताओं की पूजा करने अब पूजा का मदलब दोनों चीज़ हैं हम यूं मानने कि इनकी पूजा करेंगे तो यह मेरे उपर आसिरबात बरसाएंगे या मैं इनको खुश करूँगा तो इनका जो स्वरूप है वो सुन्दर बना रहेगा ये कोई व्यक्ति नहीं है कि इनकी मैं पूजा करके द्यान साधना में बैट करके और इनकी माला जब करके इनको फूल बत्ती अगरवत्ती दूब बत्ती जला करके और इनको फल मिस्तान चड़ा करके ये प्रसंद हो जाएंगे ऐसा कुछ भी नहीं है और वर्तमान में यही हो रहा है कि मैं किसी भगवान की मूर्ती को सामने रख करके उसके सामने फल रखता हूँ, मिस्टान रखता हूँ, दूब बत्ती जलाता हूँ, सुपाली रखता हूँ, पान रखता हूँ, अगर बत्ती जलाता हूँ और मैं कहता हूँ कि आज की पूजा मेरी बहुत अच्छे से निपड़ गई और मुझे बड़ी खुसी है ये खुसी छाड़िक है आपके मन में ये खुसी टिकती नहीं है चुकि ये जो आपने की है पूजा ये प्रतिक पूजा है परमात्मा की जो साकार पूजा है जो वास्पिक पूजा है उसका मतलब क्या है कि मनोश चुकि मैंने बताया कि मनोश परमात्मा की सबसे सुन्दर और अंतिम रचना है पनोश भूमंदल पर माली की माती है और माली की ड्यूटी बनती है कि इस भूमंडल पर जित्ती भी परमात्मा की बेवस्ता है माया है उसको संजो करके समार करके रखे उत्रोत्तर और अगर सजा सकता हो तो सजाए ना सजा सकता हो तो कम से कम बिगाड़े ना वर्टमान में क्या है? करोणों लोग भगवाण स्यु के उपासक है, भगवाण की, परमात्मा की पूझा में मगन है, लेकिन ये जो भगवाण का जो परमात्मां का जो सेकेंडी शरूप है, बले ये परमात्मा की वेवस्ता है, ब्रमा बिष्णुमीस, आकास और सूर। यह हमको दिखता है। वो परमात्मा जिसने इनकी रचना की वो नहीं दिखता हैं वो कभी दिखेगा भी नहीं। लेकिन उसकी जो ब्विवस्ता है वो मेरी नजरों के सामने है। उसी ब्विवस्ता में लीन हो जाते हैं तो मनुस का धर्म है मनुस का करतबे की वो परमात्मा की जो बेवस्ता है उसको थोड़ा सा समझने का प्रयास करें बिल्कुल सराल है कुछ भी कटिन नहीं अब दिखिए ब्रह्मा जी चुकी बने बता है धर्ती की उपर का जो एरिया है जिसको हम वायु पंडल में क्या है लोग क्या कहते हैं कि साफ आक्सीजन की कमी हो गई है जहरीली गैसों की मिलावाट हो गई है तो आक्सीजन की कमी क्यों हो गई है अगर ब्रह्मा जी को समझना है तो आक्सीजन की कमी आखिर क्यों हो गई तो दो हमने अपरात किये एक तो धर्ती का जितन बढ़ गई और और भी कई प्रकार की जरीली कैसों की मिलावाट हो गई तो ब्रह्मा जी का स्वरूप बिगड़ गया आपने देखा होगा जलवाई परिवर्तत अब बारिस कम होती है आज के 70 साल पहले 100 साल पहले जितनी बारिस होती थी अब उतनी बारिस नहीं होती कारण क बार्मा जी जो वाईमेंडल है जो जलवाई है वो हमारे अपने जो करम थे हमारी जीवन तानलिक उसके कारण जो मैंडल है कि उस छेत्र में बदलाव आया है गर्मी बढ़ गई है कि हैं कि हरे भारे बन नहीं है जलासे ख़त्म हो गया तो यह ब्रह्मांजी कि पृती पू क्या हुआ ग्लोबल बार्मिंग जल्वाई परिवर्तन अब उसके खत्रों से कैसे निफ्टेंगे इसी प्रकार बिश्टू का बहुत चीर सागर में चीर सागर तो एक बड़ा सागर है जो समुद्र है धर्ती के उपर जो च्शाच्ट पर så μέए समुद्र है व ऐस्टो में चोटे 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 एरिया में भी जलासे होते थे वह भी बिश्टू मखवान का चोटा सा सुरूप है अब मैं बिश्टू की पूजया करता वह बिश्टू की पूजय करता हूँ लेकिन मुझे नहीं पता मेरे गाउं में लाए खत्म हो गए नश्ट हो गया और अगर जलासे थोटा सा बचा तो उसमें ऐसा पानी वासrire जिसको में चूह नहीं सकता अचमन नहीं कर सकता जलासे में हमारे जानवर पसु जो थे वो पानी पीते थे मैं नहाता था और पुरानी बात करें तो जलासे का पानी आम आदमी भी पीता था नदी घाटी सब्वता के बाद जब नदी घाटी सब्वता से और आगे बढ़े जलासे खोदे बड़े बड़े पूरवजों नहीं हमारे कि चलो नदीयों के किनारे थोड़ा सा कंजेस्टेड हो गया तो नदीयों से बाहर भी मनुस को रहने की जरूरत पड़ी तो यह हुआ आप क्या करेंगे तो बोले जलासे बना लो तो कई हजार वरसों तक मनुस जलासे का पानी पीता रहा और आज के ठीक 50-60 साल पहले तक भी जलासे का पानी पीता था लेकिन हम अगर कर देखेंगे आज काईदे से तो आज क्या है कि आज का जो गाउं का या सहर का या कस्वे का जो जला से है उस पानी को पीना तो छोड़ो नहाना छोड़ो अगर आपको कोई 100-200 रुपया देश को कहे कि इसमें अपना हाथ दुबो दो तो साइद आप यह उस पानी इतना गंदा है कि हमने उस पानी मिलावट कर दी रसायनों की इस बातरूम करने में तेजाब करते हर्पी का प्रियोग करते इतना कपड़ा हो गया इतना शाबून और डिटर्जन्ट भाने लगे कि उसमें उस जलासाय कोई जलचर नहीं है कि अ कि तो एई बि एक पत्थर की पिंडी बना करके जिसको हमने सीवलिंग का नाम दे दिया, और अनादिकाल से उसमें फूल माला अगरवत्ती चला रहे हैं, धतूरा चला रहे हैं, हमने वो स्यू के असली सुरूप को समझे नहीं कि स्यू तो वास्तों में ये जो धर्ती है, वो मेरी स्यू है, चुकि जैसे इस करम को जोडते हैं, कि ब्रह्मा जी अपने कमंडल से स्यू की प्यास बुजाने के लिए बारिस करते हैं, ताकि धर्ती हरी भरी रहे, धर्ती के उपर पाई जाने वाली 84 लाग योनियों की माया हमेशा निरंतर बनी रहे, चुकि जिव जगत को पानी बहु और मनुस के हाथ में क्या है, मनुस अपने खेत की सिचाई कैसे करेगा, अगर बारिस नहीं होगी तो, तो इस सारा दारुमदार ब्रह्मा जी के हाथ में दिया गया है, परमात्मा ने बिवस्ता दिये, ब्रह्मा का एक करतब है, ब्रह्मा का एक उत्तरदायत है, और इस ब् समुद्र से पानी को फिल्टर करके और देखिए कहते हैं समुद्र का पानी खारा है कोई पी नहीं सकता लेकिन परमात्मा की बेवस्ता पर अगर आप एकिन करेंगे तो देखिए ब्रह्मा सूरज और आकास क्योंकि धरती के ऊपर का जो हिस्सा है समस्त आकास है जहां तक आक आकास वो भी है वाई मंडल भी हमारा आकास में है तो समुद्र से पानी को उपर उठा लेने में स्यू की प्यास बुजाने के लिए तीन देवतार सतत्त प्रत्र सील रहते हैं ब्रह्मा सूर और आकास तब जाकर के हमको ड्रिंकिंग वाटर मिलता है पीने का पानी और सिचाई का पानी लेकिन मैं क्या करता हूं मैंने ना ब्रह्मा का ब्रह्मा को तो समझाई नहीं बिश्लू को समझाई नहीं थोड़ा सा सिव को समझने की कोशिज की तो सिव को कलंडर में देखा सिदे सिद कहते हैं धार्मिक अस्तल धार्मिक पुस्तक और धार्मिक गुरू धार्मिक गुरू भी छोटी-छोटी दुकान खोल करके बैटे हैं किसी ने स्यू की दुकान खोली है किसी ने कुछ और दुकान खोली है यह जो complete package है मनुस्त के जीवन में कि तेरे जीवन में परमात्मा का ब्रह्मा का विष्णू का महज का क्या मतलब है उस संपूर मतलब को समझ करके उसकी प्रतीक पूजा को चोण करके मैं कहते हूँ प्रतीक पूजा भी करिए कोई दिक्कत नहीं लेकिन साथी साथ इसका जो मेरे जीवन से जो मतलब है जो जिस भूमंदल पर मैं रहता हूँ उसकी जो बिवस्ताइं है सिव के रूप में धर्ति है वाईमनल के रूप में ब्रह्मा है समुद्र के जलाचाई के रूप में विश्णू है उनके वैभाव को कितना खुबसूरत बनाए रखा जाए इस निमित मनुस का जनम हुआ है और जब धार्मिक ही बात करते हैं कहते हैं हम धार्मिक हैं धार्मिक का मतलब है कि वो मनुस जिसे अपने करतबों का बोध है जिसको यह पता है मेरे मुझे यहां जनम देने का उद्देश परमात्मा का आखिर क्या था जो उस उद्देश की पूर्ति के लगा रहता है वो धार्मिक है और जिसको उद्देश ही यह ही पता जो अपने करतबों का निरवहनी करता है जो अपने घर में कागज के कलेंडर में चपे हुए स concur के आगब करके तीन गणटां उपास नहीं करता है जीवन में क्या करता है वह जाने उइस आई निए और जो देगती जब करता है मैं धार्मिक हूं है आपको धर्म की ABCD नहीं पता तो जब मनुस के धर्म की बात आती है तो मनुस का एक ही धर्म है कि ओ इस धर्ती पर क्यों आया और इस प्रकृत की बैभव के साथ उसका क्या सम्मंद है और प्रकृत की बैभव को निरंतरता कैसे बनाई रखी जाए उसके लिए वो क्या कर सकता ये धर्म है, नमस्कार